Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सा ये ड्रेस। ये देखिए, ये हमने ऊपर के लिए जैकेट बनाया हुआ है, ये हमारी साथ में पैंट हो गई है कान्हा जी की, और ये हमारी कान्हा जी की कैप हो गई है। तो हमारा बहुत ही ब्यूटीफुल सा कान्हा जी का ड्रेस बना के आ, बन के आ गया है। तो मैं चलिए कान्हा जी को आपको पहना के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारी कान्हा जी की पैंट है। पैंट बनाना बहुत ईजी है। आप इसे फ्रंट ओपन भी पहना सकते हैं, आगे से भी पहना सकते हैं और बैक साइड से भी पहना सकते हैं। बस हमें इसे अच्छे से कान्हा जी की पैंट को ऐसे बांध देना है। हमारी देखिए पैंट कान्हा जी की मैंने काफ़ी अच्छे से बनाई है, जिससे कि कान्हा जी को ये फिट आ जाए और थोड़ी सी पहनाने में भी कंफर्टेबल रहे। आप इसके अंदर पैंटी भी पहना सकते हैं कान्हा जी को। और ये हमारे कान्हा जी का ऊपर का जैकेट मान लीजिए आप, या फ्रॉक मान लीजिए। ये हमारी कान्हा जी की पीछे से जैकेट, फ्रॉक जो भी आप कह सकते हैं। तो ये हमारे कान्हा जी की ड्रेस हो गई है। देखिए अब पजामे पहना दिया तो हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये हमारे कान्हा जी की कैप। तो ये हमारे कान्हा जी की देखिए ब्यूटीफुल सा ड्रेस बन के आ गया। मैं आपको बैक साइड से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है कान्हा जी की ड्रेस का। और ये देखिए इस साइड से भी छोटे घेरे की, और ये जैसे काफ़ी लोग छोटी ड्रेस पहनाना पसंद करते हैं तो ये कान्हा जी को ड्रेस आप पहनाइए। देखिए बहुत अच्छे से कान्हा जी कवर है। जैकेट भी हमारी डिजाइनर बन गई है। आप इसे छोटी फ्रॉक भी कह सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, बना लेते हैं कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सा ड्रेस। ये देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस बनाएंगे हम दो कलर की ऊन से। ये हमारा सिंपल ऊन है जिससे हम घर में जर्सी वगैरह बनाते हैं। और इसके साथ मैं यहाँ पे बारह नंबर का क्रोशिया हुक यूज़ कर रही हूँ। आप चाहते तो इसमें two point five M M का क्रोशिया हुक भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे एक लूप बना लेना। लूप बनाया, क्रोशिया हुक डाला और अब हम यहाँ पे चेन लेंगे। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। सोलह हमने यहाँ पे टोटल चेन ले ली है। सोलह चेन लेने के बाद हमने यहाँ से एक दो तीन, तीन चेन और लेनी है। अब जो हमने तीन चेन लिया है इसी को छोड़ के चौथी चेन में ऐसे एक डबल क्रोशिया करना है। फिर इसके बाद हमारी नेक्स्ट चेन में दो चेन निकाली, फिर दो चेन निकाली, एक डबल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया। सभी चेन में से हमें एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेना है। चलिए मैं सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेती हूँ। ये देखिए हमने सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया कर लिया है। अब हमें नेक्स्ट रो पे एक दो तीन, तीन चेन लेनी है और सभी चेन में से हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया करने हैं दो दो। तो हमारी जो नेक्स्ट चेन है इस पर डालेंगे एक डबल क्रोशिया किया, देखिए इसी चेन में एक बार और डबल क्रोशिया करेंगे। बस जो हमने सिंगल डबल क्रोशिया ये है जो हमारा पहली चेन में हमने लिया था, बाकी बीच की सभी चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशिया लेंगे और लास्ट वाली जो हमारी चेन होगी उसमें भी एक बार लेंगे। स्टार्टिंग में और लास्ट में एक एक डबल क्रोशिया, बीच की सभी चेन में से ये दो दो डबल क्रोशिया हमें लेके ये रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए ऐसे हम चलिए पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए हमारी दो रो कंप्लीट हो गई है। हमने स्टार्टिंग में और लास्ट में एक डबल क्रोशिया रखा, बाकी सभी में दो दो बार डबल क्रोशिया रखा है। अब हम नेक्स्ट रो पे फिर से तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद एक डबल क्रोशिया इसे काउंट करेंगे। नेक्स्ट चेन में डाला क्रोशिया हुक, एक डबल क्रोशिया लिया, नेक्स्ट चेन में डाला एक डबल क्रोशिया। अब देखिए एक दो तीन, अब ये चौथी चेन है हमारी, तो चौथी चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया लेना है। इससे पहले वाली रो में हमें सभी चेन में हमने दो दो बार डबल क्रोशिया लिया था। इस वाली चेन में रो में हमें सभी में से चौथी चेन में से दो बार डबल क्रोशिया लेके रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए हमारी ये रो भी कंप्लीट हो गई है। अब देखिए हमारे यहाँ से दो चार दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस और एक सैंतीस हमारी यहाँ पे चेन हो गई है। तो हम क्या करेंगे, फ्रंट पे हम पाँच पाँच चेन पे डबल क्रोशिया करेंगे, स्लीव पे नौ नौ छोड़ेंगे और बैक साइड में हमारे नौ डबल क्रोशिया बच जाएंगे। तो चलिए हम स्लीव बना लेते हैं। उसकी स्लीव बनाने के लिए तीन चेन ली पहले। अब देखिए नेक्स्ट चेन में हमने एक डबल क्रोशिया किया, नेक्स्ट चेन पे एक डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन पे एक डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन पे डबल क्रोशिया। टोटल हमारे यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया हमने कर लिए। एक दो तीन चार पाँच, धागा लपेटा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन छोड़ी और दसवीं चेन में देखिए सिंपल बस डबल क्रोशिया ऐसे कर देना है। अब ये हमारा बैक साइड आएगा और अगर फ्रंट ओपन आप पहनाते हैं तो ये बैक साइड हो जाएगा और बैक ओपन पहनाते हैं तो ये फ्रंट साइड हो जाएगा। तो इस पर हमारी एक डबल क्रोशिया हो गया। नेक्स्ट चेन पर डाला क्रोशिया हुक, दो डबल क्रोशिया, तीन चार पाँच छ सात, आठ और ये नौ। फिर से हमें स्लीव के लिए नौ चेन छोड़ने, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दसवीं चेन पे एक डबल क्रोशिया। ये देखिए हमारा हो गया डबल क्रोशिया। अब जो हमारी बची हुई चेन है सभी पे हम एक एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। पाँच पाँच डबल क्रोशिया हमारे सामने पट्टी पे आ जाएंगे, नौ बैक साइड में आ जाएंगे और नौ नौ हमारे स्लीव पे आ जाएंगे। ये हमारी चोली यहाँ से इस तरीके से बन के रेडी हो जाएगी। ये देखिए स्लीव थोड़ी ज़्यादा मतलब खुली ही रखने की कोशिश करें। आप चाहे तो यहाँ पे जैसे मैंने नौ लिए हैं, नौ की जगह आप आठ चेन भी ले सकते हैं। ये जैसे आपको कंफर्टेबल हो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। तो ये हमारी देखिए चोली इस तरीके से बन के आ गई है। थोड़ी स्लीव खुली रहती है तो पहनाने में थोड़ा सा इजी रहता है। अब हम क्या करेंगे, एक और ये दो, दो चेन लेके सभी चेन पे से हमें जितनी भी चेन है हमारी हाफ डबल क्रोशिया करना है। देखिए तीन चेन आई एक साथ उतार दिया, नेक्स्ट चेन पे तीन चेन आई एक साथ उतार दिया। सभी चेन पे से इस रो में हमें हाफ हाफ डबल क्रोशिया कर देना है। ये देखिए सीधी सी पट्टी आ गई, बस सभी चेन पे से हमें हाफ हाफ डबल क्रोशिया कर देना है। चलिए मैं रो कंप्लीट कर लेती हूँ। अभी देखिए हमारी चोली की लेंथ पूरी हो गई है। यहाँ से हमें क्या करना है, अब ये वाला जो हमारा पल्ला यहाँ से इतना चोली का पूरा हो गया। अब उसके बाद हमें यहाँ से एक दो तीन, तीन चेन लेनी है और जितनी भी हमारी चेन है यहाँ पे देखिए पहली चेन है इसमें डबल क्रोशिया एक, फिर नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया और ये दो। पहली चेन में हमने पहले तीन चेन ले ली थी, उसके बाद एक डबल क्रोशिया। तो हमने देखिए दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, एक ही चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया हमें लेना है। नेक्स्ट चेन में भी हमें ऐसे ही दो डबल क्रोशिया लेना है। ये पूरी रो हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है, सभी चेन पे से दो दो बार डबल क्रोशिया लेके। चलिए मैं ये रो कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ। हमारी ये रो कंप्लीट हो गई है, हमने सभी चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से अपना दूसरे कलर का ऊन जोड़ लेंगे, या फिर ये हम फंदा इस तरीके से छोड़ देंगे। इस साइड से हम अपना दूसरे कलर का ऊन लगा लेते हैं। ये नॉट लगाई, नॉट लगाने के बाद ये हमने यहाँ से लॉक कर दिया। लॉक करने के बाद देखिए हम यहाँ से एक दो और ये तीन, तीन चेन लिए। अब हमने देखिए यहाँ से तीन चेन ले लिए, धागे को लपेटेंगे और जो हमारा ये फर्स्ट लूप है इसी में क्रोशिया हुक डालेंगे। यहाँ से एक बार धागा लपेटा, ये दो बार और ये तीन बार। सारे लूपों में से एक बार में ही ये धागा ऐसे चेन निकालेंगे और इसे लॉक कर देंगे। फिर हम देखिए यहाँ से धागा लपेटा, एक लूप छोड़ेंगे ये वाला और नेक्स्ट लूप में फिर से ये पफ स्टिच बनाएंगे। ऐसे धागा लपेटा, यहाँ हाथ रखा, फिर धागा लपेटा, हाथ रखा, फिर धागा लपेटा, हाथ रखा। चार बार धागा लपेटना है पफ स्टिच बनाने के लिए और सारे लूप में से ऐसे निकाल देना है क्रोशिया हुक, फिर इसे लॉक कर देना है। फिर ऐसे करना है, एक लूप छोड़ना है और दूसरे लूप में चार बार धागा लपेट के पफ स्टिच बनाना। देखिए दो बार और ये तीन बार और ये चार बार। ऐसे धागा जरूर हाथ रखें जिससे कि हमारे पफ स्टिच की लंबाई यहाँ पे कम ज़्यादा ना हो पाए। फिर इसे लॉक कर दिया। फिर एक लूप छोड़ा, दूसरे लूप में धागा लपेटा एक बार, दो, तीन और ये चार और ये लॉक कर दिया। ऐसे हमारे यहाँ पे पफ स्टिच बन के आ जाएंगे। चलिए मैं पूरी रो ऐसी कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये पूरा रो कंप्लीट हो गया है। अब हमारा ये लूप छोड़ के ये वाले लूप में करना है। तो ये जो हमारा फंदा सामने फैला है इसको इस तरीके से फैला लेंगे, या फिर आप चाहें तो इसे कट भी कर सकते हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। बस हमें यहाँ से ऐसे इसको कट कर देना है। ये इसलिए कर रहे हैं जैसे कि थोड़ा सा कंफ्यूजन ना हो। जो बिगनर्स होते हैं, जिन्होंने पहले कम बनाया क्रोशिया, तो, तो कंफ्यूजन ना हो उन्हें, इसीलिए बस कट कर दिया है। ऊन तो हम फिर जोड़ लेंगे अपनी। अब ये हमारा एक लूप छोड़ा, दूसरे लूप में जो लास्ट वाला है उसमें फिर से हमें एक पफ स्टिच करना है। देखिए दो बार धागा लपेटा, तीन बार और ये चार बार, और ये हमने यहाँ से लॉक कर दिया। हमारा कुछ इस तरीके से पफ स्टिच बन के आ जाएगा। अब इतना करने के बाद हमारा बस यहाँ से धागा हमें कट कर देना है। बहुत सिल्की सा ऊन है और बहुत मजबूत भी है वैसे, ये हाथ से तो कटता भी नहीं है। बस हमें देखिए ये लंबी सी चेन करके ये वाला धागा कट कर देना है ऐसे। अब हम क्या करेंगे, एक रो हम और बनाएंगे यहाँ पे। ये हमारे जो लूप है इनके बीच में, ये हमारा जो हमने तीन चेन ली थी पहले स्टार्टिंग में, इसी वाले लूप में डालेंगे और इस साइड से हम थोड़ा सा धागा जोड़ेंगे ग्रीन कलर का और इसे लॉक कर लेंगे। लॉक किया हमने। इसके बाद हमें यहाँ से एक, दो, तीन, तीन चेन लेनी है। तीन चेन लेने के बाद ये हमारा जो ये फर्स्ट लूप है इसमें हमें डबल क्रोशिया करना है। देखिए एक बार किया, पहले तीन चेन लिए तो दो डबल क्रोशिया हो गया हमारा यहाँ पे, और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया करने के बाद हमारा जो ये नेक्स्ट वाला लूप है पफ स्टिच के बीच का, यहाँ पे डालेंगे क्रोशिया हुक और ये स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर यहाँ से तीन चेन लेनी है। तीन चेन लेने के बाद इसी लूप में डबल क्रोशिया करेंगे। एक बार किया और ये दो बार, तीन बार डबल क्रोशिया कर रही हूँ मैं, आप चाहे तो इसे चार बार भी ले सकते हैं, ऊन अगर आपकी पतली हो तो। तो मैंने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया किया और ये जो नेक्स्ट लूप है पफ स्टिच के बीच का, यहाँ पे स्लिप स्टिच कर दी। फिर ऐसी हमें तीन चेन लेनी है, दो डबल क्रोशिया करने हैं, दो डबल क्रोशिया किया और ये नेक्स्ट लूप में इसे स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बन के आएगा। देखिए ये रो भी मैं चलिए ऐसे पूरी कर लेती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे ये रो कंप्लीट कर लिया। देखिए अब हमारा ये लास्ट में पफ स्टिच आ रखा है, इसलिए हम यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया लेने के बाद दो चेन लेंगे और ये जो नीचे हमारी ग्रीन कलर की तीन चेन हमने ली थी पहले, उसमें लाके इसे स्लिप स्टिच कर देंगे। तो ये हमारा यहाँ से ऐसे कवर हो जाएगा। बस हमें यहीं से धागे को कट कर देना है। हमारा यहाँ पे ड्रेस बनके रेडी हो गया। धागे ले जाके हम पीछे की साइड एडजस्ट कर देंगे। ये देखिए ये हमारे पफ स्टिच है, इसी में ले जाएंगे और ये धागा यहाँ से एडजस्ट कर देंगे। ये ग्रीन भी ऐसे यहाँ से एडजस्ट करेंगे थोड़ी दूर तक एडजस्ट करने के बाद, और ये धागा आप चाहे तो कट भी कर सकते हैं, निकलेगा नहीं हमारा ये एडजस्ट करने के बाद। ठीक है, अब हमारा यहाँ पे धागा एडजस्ट हो गया है और ये इस साइड के भी धागे वागे मैं चलिए एडजस्ट कर लेती हूँ। तो मैंने आपको इसका देखिए ड्रेस का लुक हमारा कुछ इस तरीके से आएगा। ये ऐसे हमारा ड्रेस का लुक आएगा। इसके साथ हमने यहाँ पे पजामे भी बनानी है। ठंड ज़्यादा है तो अब पूरी ही ड्रेस पहनानी होगी कान्हा जी को। ये देखिए पजामे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे टोटल चालीस चेन ली थी ऊपर से, ये चालीस चेन ली है और चालीस चेन लेने के बाद एक दो तीन चार, चार चेन मैंने यहाँ पे, सॉरी चार रो मैंने यहाँ पे डबल क्रोशिया की बनाई है, सीधी सीधी बनाई है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, उसके बाद हमने इसको आधा डिवाइड कर लिया यहाँ से। हमारे यहाँ पे उनतालीस चेन आ गई थी क्योंकि हम दो चेन लेके एक डबल क्रोशिया स्टार्ट करते हैं इसलिए तो हमारी एक चेन ऊपर आके कम हो जाती है। जितनी भी चेन लेंगे एक डबल क्रोशिया हमारा कम हो जाएगा। तो हमारे यहाँ पे उनतालीस चेन बन गई थी, बच गई थी। तो फिर उसके बाद देखिए मैंने यहाँ से दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अट्ठारह, अट्ठारह मैंने चेन इधर ली है, अट्ठारह डबल क्रोशिया इधर किए, इसको बीच में से एक चेन हमने स्किप कर दी। चार रो बनाने के बाद हमने यहाँ से दो डबल क्रोशिया की रो बनाई है आधा आधा करके, अट्ठारह डबल क्रोशिया मैंने इधर बनाया, आधा डबल क्रोशिया मैंने इधर बनाया। बस हमने यहाँ पे क्या किया, अठारह में पहले एक पर्पल का डबल क्रोशिया लिया है कलर का और फिर एक ग्रीन कलर का डबल क्रोशिया ले लिया है। तो हमारी टोटल यहाँ पे देखिए पैंट इस तरीके से आएगी, चार डबल क्रोशिया ऊपर, दो डबल क्रोशिया की रो नीचे। अब हमें इसे स्टिच कैसे करना है, देखिए स्टिच हम यहाँ से ऐसे करेंगे, ये जो हमारी नीचे की दो रो है इसको यहाँ से स्टिच करेंगे और इधर वाली रो भी स्टिच करेंगे। और उतना करने के बाद फिर ये जो हमारा ओपन हिस्सा है ये वाला, इसको यहाँ से यहाँ तक स्टिच कर देंगे। आप चाहे तो इसे सुई धागे से भी स्टिच कर सकते हैं या तो आप चाहे क्रोशिया से भी स्टिच कर सकते हैं। मैं आपको क्रोशिया से स्टिच करना बता देती हूँ। देखिए यहाँ से हमें अपना क्रोशिया हुक डालेंगे किनारे से, जहाँ से हमारा स्टार्ट है, यहाँ से हमने इस तरीके से, आप चाहते हैं यहाँ से सुई धागे से भी आसानी से कर सकते हैं, लेकिन क्रोशिया से भी बहुत फिनिशिंग से स्टिच हो जाता है। देखिए हमें यहाँ पे टोटल दो रो कंप्लीट करनी है सिल के, ये जो हमारी नीचे वाली है। तो ये देखिए हमारी ऐसे हमने यहाँ से एक चेन ले ली, चेन लेने के बाद यहाँ से क्रोशिया हुक डालेंगे और ये ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर हमने यहाँ से पर्पल वाले में डाली, तो ये धागा भी हम जो हमारा एक्स्ट्रा धागा है देखिए इसको भी हम साथ के साथ यहाँ पे स्टिच कर देंगे। यहाँ से हम ये लाए और ये स्लिप स्टिच कर दिया और जहाँ से स्टार्ट है हमारा पर्पल वहाँ से भी हमने ऐसे स्टिच कर दिया। तो ये हमारा यहाँ से स्टार्ट स्टिच हो गया। अब हमें क्या करना है, ये वाला जो हिस्सा है हमारा ये वाला, इसकी भी दो रो हम यहाँ से ऐसे स्टिच करेंगे। ये वाला जो फंदा है हम यहाँ ले जाएंगे, ये हमने यहाँ से स्लिप स्टिच कर दी। तो हमारा ये जॉइंट होता जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए अब हमें ये जो पर्पल वाला लूप है इसमें डालना है क्रोशिया हुक। आप चाहते हो इसे सिंपल सुई धागे से भी स्टिच कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है। पैंट बनानी मैंने पहले भी काफ़ी बार बताई हुई है। और ये धागा भी साथ के साथ हमें एडजस्ट करना है। देखिए यहाँ से स्लिप स्टिच कर दिया। अब ये ग्रीन वाले लूप में डालना है हमें क्रोशिया हुक और ये यहाँ से स्लिप स्टिच कर दिया। एक बार बिल्कुल नीचे ले जाके कोने में जहाँ से स्टार्ट है हमारा वहाँ से भी स्लिप स्टिच कर दिया। अभी देखिए हमारी दोनों साइड यहाँ से लॉक हो गई है। ये धागे हम यहाँ से कट कर देते हैं। हमने ये कट कर दिया। अब हमें क्या करना है, अपना क्रोशिया हुक लाएंगे, यहाँ पे ऊपर धागा ले आएंगे, ए ऐसे स्लिप स्टिच करते ऊपर आ जाएंगे, ये ऐसे। अब हमारा देखिए दोनों साइड ओपन हो सिल गई है और ये जो हमारा ओपन साइड है ये वाली दोनों पट्टी भी हम ऐसे ही स्टिच करेंगे। बस पट्टी को ऐसे बराबर रखना है, लूप में डालना है, स्लिप स्टिच कर देना है, लूप में डालना है, स्लिप स्टिच कर देना है, लूप में डालना है, स्लिप स्टिच कर देना है। इस तरीके से आप स्टिच करते हैं ना तो पता भी नहीं चलेगा आपने कहाँ से स्टिच किया हुआ है कहाँ से नहीं किया हुआ है, और बहुत ही मजबूती से हमारा ये स्टिच भी हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे कर दिया, देखिए हल्का सा ऊपर तक हम चाहें तो आप ऊपर तक भी कर सकते हैं। देखिए ये हमारा ऊपर वाला लूप है, यहाँ भी हमने ये स्लिप स्टिच कर दिया और स्लिप स्टिच कर दिया हमने। यहाँ पे इस तरीके से चेन लानी है, फिर एक दो बार हम नीचे जाएंगे स्लिप स्टिच करते हुए ही, और नीचे ले जाके हमें धागा कट करना है, ऊपर नहीं कट करना है। मैं भी आपको पलट के दिखाऊंगी। बस आपको दोनों पल्ले पकड़ने हैं और इस तरीके से बुनते हुए जाना है। हमारे यहाँ पे इतना काम हो गया। देखिए अब ये स्टिच हो गया हमारा। इसको हमें यहाँ से धागे को कट कर देना, नीचे ले जाके धागा इसलिए कट करा जिससे कि फिनिशिंग अच्छे से आए। बस अब हमें इसे पलट देना। देखिए बहुत इजी तरीके से हमारी यहाँ पजामी बनके रेडी हो गई है। तो ये हमारा पजामा कान्हा जी का पजामी पैंट जो भी आप कहना चाहें बनके रेडी हो गई है। बस हमें इसमें अब डोरी डाल देनी है एक। और डोरी आप किस तरीके से बनाएंगे, ऐसे चेन लेंगे और लंबी सी एक चेन बनाते हुए जाएंगे, जितनी मर्जी आप उतनी लंबी बना सकते हैं। ऐसे हम यहाँ पे चलिए चेन बना लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको बताती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे डोरी बना ली है। बस डोरी हमें ये जो दो लूप में से ऐसे डालेंगे, क्रोशिया हुक दो लूप में से डालेंगे, दो में से निकालेंगे। बस हमें ऐसे करके यहाँ से इसे पकड़ के डोरी को और ऐसे निकाल देना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे डोरी डाल ली है पैंट में। हमारी ड्रेस भी बन के रेडी हो गई है कान्हा जी की। देखिए, और देखिए कैप के लिए मैंने यहाँ पे सीधी सी पट्टी बनाई है जैसे हमने पैंट के लिए बनाई थी। देखिए यहाँ पे मैंने टोटल बाईस फंदे लिए। बाईस फंदे लेने के बाद ये रो बनाई है डबल क्रोशे की, एक हाफ डबल क्रोशे की पर्पल से। मैंने बस यहाँ पे लाइनिंग दे दी है। अगर आपको लाइनिंग ना देनी हो सिंपल आप चार रो बना लीजिए। डबल क्रोशे की चार रो बनाएंगे तो आपकी कैप कान्हा जी की बन जाएगी बाईस फंदे लेके। अगर ज़्यादा ढीली कान्हा जी को विग वगैरह लगानी है तो आप चौबीस या पच्चीस चेन ले सकते हैं, उससे बनाइए। यहाँ पे मैंने टोटल बाईस चेन ली है। बाईस चेन लेने के बाद एक डबल क्रोशे की रो, एक हाफ डबल क्रोशे की रो, धागा बदल दिया है, एक डबल क्रोशे के ग्रीन रो, फिर एक डबल क्रोशे की पर्पल रो और एक मैंने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशे के ग्रीन रो बनाई है। अब इसको देखिए हमें कैप को बस सिंपली इस तरीके से यहाँ से पकड़ के ऐसे सिल देना है। सिलने के बाद यहाँ से ऐसे करके सुई से सिल देंगे और धागे को खींच के नॉट लगा के इसको बांध देंगे तो हमारी कान्हा जी की कैप भी बन के रेडी हो जाएगी। चलिए मैं इसे सिल लेती हूँ, इसके बाद आपको ड्रेस कान्हा जी को पहना के दिखाऊंगी। ये देखिए हमारी, आप किसी भी साइड से सीधा या उल्टा रख सकते हैं इसे।
तो हमें बस ऐसे सिंपल सिलना है। देखिए यहाँ से स्टार्ट किया था हमने और नीचे जो हमारी साइड जहाँ से हम लॉक करते हैं उसको मैंने नीचे रखा हुआ है। ये हमने यहाँ से ऐसे लॉक कर देना है। ये धागे भी साथ के साथ हमें ऐसे एडजस्ट करने हैं। दोनों साइड की पट्टी को पकड़ेंगे बराबर और ये हम ऐसे स्टिच कर देंगे। यहाँ से देखिए हमें ऐसे करना है, एक चेन छोड़ेंगे, दो चेन छोड़ेंगे और इस तरीके से सुई निकाल लेंगे। इसको इकट्ठा करेंगे ऐसे और यहाँ से अच्छे से एक दो बार नोट लगाएंगे। बस इसे पलटेंगे, हमारी कान्हा जी की यहाँ पे कैप बन के रेडी हो जाएगी। मैंने थोड़ी बड़ी ही बनाई है कैप, छोटी नहीं बनाई है, जिससे कि कान्हा जी के कान अच्छे से कवर हो जाएंगे। तो ये हमारे कान्हा जी की कैप हो गई है और ये हमारी कान्हा जी की ड्रेस, ये देखिए, और ये हमारी कान्हा जी की पैंट। तो हमारी आज की ड्रेस आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।